हेलो बच्चों, एक बार फिर मैं आलोक कुमार आप सभी का Alok physics class में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोगों ने पिछले class में बच्चों श्यानता से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर विचार किया था, जैसे कि हम लोगों ने इससे पहले वाले वीडियो पर हम लोग देखा था बच्चों कि बर्नौली का है ना सिद्धांत का अनुप्रयोग जो होता है किस प्रकार विभिन्न क्षेत्रों में किया जाता है, किस प्रकार उसका सिद्धांत हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित करता है बच्चों, इस प्रकार के बहुत सारी घटना पर हम लोगों ने इससे पहले वाले वीडियो पर विचार किया था। तो चलिए आज हम लोग उसी class को आगे बढ़ाएंगे बच्चों, और आज हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि torricelli's का प्रमेय क्या है, है ना। torricelli के प्रमेय के द्वारा हम लोग क्या-क्या चीज़ जो है ना नए चीज़ हम लोग देख सकते हैं। और साथ ही हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे बच्चों की एक torricelli का प्रमेय को हम लोग बर्नौली के सिद्धांत से कैसे डिराइव करते हैं, और साथ ही बर्नौली के सिद्धांत का एक और यहाँ पर एप्लीकेशन देखने को मिलेगा जिसको हम लोग venturimeter में इसका प्रयोग किस प्रकार किया जाता है, वो भी यहाँ पर आज हम लोग वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम को गवाए बच्चों आज हम लोग शुरू करते हैं, है ना। torricelli का प्रमेय से हम लोग ज्ञात करना है कि बहिस्राव वेग का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं हेडिंग लगा देता हूँ बच्चों और लिखता हूँ torricelli का प्रमेय क्या है। देखिए torricelli का प्रमेय, देखिए torricelli का प्रमेय क्या है, है ना, torricelli का प्रमेय क्या है। चलिए हम लोग इससे बहिस्राव का वेग का निर्धारण करते हैं। देखिए बहिस्राव वेग का हम लोगों को निर्धारण करना है टॉरी, देखिए बहिस्राव वेग का निर्धारण करना है। तो इसका निर्धारण करने से पहले बच्चों हम लोग यहाँ पर करते हैं क्या कि एक हम लोग बर्तन ले लेते हैं, है ना, एक पात्र ले लेते हैं। इस प्रकार ये पात्र है बच्चों, आप देख पा रहे हैं, इसमें जल जो है बच्चों एच ऊंचाई तक भरा हुआ है, है ना। यहाँ पर हम विचार करते हैं कि इसमें जल जो है एच ऊंचाई तक भरा हुआ है। इस प्रकार जो है इसमें जल भरा हुआ है। कितनी ऊंचाई तक इसमें जल भरी हुई है, एच ऊंचाई तक इसमें जल भरी हुई है। और इस बर्तन में हम तीन छिद्र पर विचार करेंगे बच्चों। एक छिद्र यहाँ पर है, एक छिद्र यहाँ पर है और एक छिद्र यहाँ। इस छिद्र का नाम क्रमशः ए है, बी है और ये सी है, है ना। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिए कि छिद्र ए जो है वो क्या है, जो पात्र का जो सबसे अधिकतम ऊंचाई है उससे एच गहराई पर ये स्थित है, है ना। इससे ये एच गहराई पर स्थित है ये छिद्र। अब इस छिद्र से जो है बच्चों वो जल जो है बाहर निकल रहा है, है ना। जल बाहर निकल करके इस प्रकार वो गिरेगा, है ना। हम इसको आधार को थोड़ा सा आगे की ओर बढ़ा देते हैं। तो ये जो जल इससे बाहर निकल रहा है उसका वेग कितना है, उसका वेग है बच्चों भी। तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं, देखिए माना, देखिए माना, देखिए किसी पात्र में, देखिए माना कि किसी पात्र में जल, किसी पात्र में जल एच ऊंचाई तक, है ना, एच ऊंचाई तक भरा गया है, एच ऊंचाई तक किसी पात्र में जल एच ऊंचाई तक भरा गया है। इस पात्र में आप देख पा रहे हैं कि इस पात्र में तीन छिद्र, है ना, इस पात्र में तीन छिद्र A B C, A B तथा सी, है ना, लिया गया है, है ना, ए बी सी लिया गया है, लिया गया है। छिद्र ए, देखिए यहाँ पर कि छिद्र ए, देखिए पात्र के, है ना, पात्र के ऊपरी सतह से, पात्र के ऊपरी सतह से एच गहराई पर स्थित है, है ना, एच गहराई पर स्थित है, एच गहराई पर स्थित है, जिससे जल, देखिए जिससे जल, है ना, भी वेग से बाहर निकल रहा है, जिससे जल भी वेग से बाहर निकल रहा है, है ना, भी वेग से बाहर निकल रहा है। तो आप यहाँ पर बता सकते हैं बच्चों कि इस जो छिद्र के पास जो जल का जो स्तर होगा, जो जल का जो लेयर होगा, इस लेयर की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी प्रति एकांक द्रव्यमान की। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि छिद्र ए, है ना, देखिए छिद्र ए के, देखिए छिद्र ए के, है ना, निकट, छिद्र ए के निकट जल स्तर का, है ना, छिद्र ए के निकट जल स्तर का प्रति एकांक, प्रति एकांक द्रव्यमान की, प्रति एकांक द्रव्यमान की स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, प्रति एकांक द्रव्यमान की स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी। तो मैंने आप लोगों को इससे पहले वाले वीडियो में बहुत सारी ऊर्जा के बारे में बताया था बच्चों। द्रव्य की ऊर्जा तीन प्रकार की होती है, एक होती है दाब ऊर्जा, एक होती है गतिज ऊर्जा, एक होती है स्थितिज ऊर्जा। तो बहुत प्रकार की ऊर्जा मैंने आप लोगों को डिराइव करके भी दिखाया था। यदि आप लोग इस ऊर्जा से परिचित नहीं है तो पहले तो पहले आप लोग उस वीडियो को जाकर के देखें और ऊर्जा को समझने का प्रयास करें। तो यहाँ पर मैं क्या लिख देता हूँ बच्चों के प्रति एकांक द्रव्यमान की स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, जी एच। आप लोग जानते हैं कि स्थितिज ऊर्जा एम जी एच होता है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया बच्चों की प्रति एकांक द्रव्यमान की स्थितिज ऊर्जा लिया है। तो इसको एम से भाग दे देंगे तो एम एम कैंसिल हो जाएगा, तो जी एच बचेगा। तो प्रति एकांक द्रव्यमान की स्थितिज ऊर्जा यहाँ पर जी एच है। अब देखिए जैसे जैसे जल इससे भी वेग से बाहर निकलेगा तो इसकी स्थितिज ऊर्जा जो होती है घटते जाएगी बच्चों, क्योंकि इसकी जो ऊंचाई है, है ना, इसकी जो ऊंचाई है वो ऊंचाई क्या होगा, घटते जाएगी, है ना। ऊंचाई जैसे जैसे इसकी घटेगी, है ना, तो उसका क्या होगा बच्चों, है ना, बात समझिए कि जैसे जैसे जल इससे बाहर निकल रही है, है ना, इसकी ऊंचाई, जल स्तर की ऊंचाई जो होती है वो घटते जाती है, घटते जाती है, जिससे क्या होगा है ना, इसकी स्थितिज ऊर्जा में कमी आएगी। ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार यह स्थितिज ऊर्जा में आई कमी, है ना, जल को क्या प्रदान करता है, गतिज ऊर्जा प्रदान करता है। तो यहाँ पर देखिए लिखते हैं कि जैसे जैसे जल, थोड़ा ध्यान दीजिए कि जैसे जैसे जल, है ना, बाहर निकलता है, जैसे जैसे जल बाहर निकलता है, जैसे जैसे जल बाहर निकलता है वैसे वैसे, है ना, वैसे वैसे जल स्तर, वैसे वैसे जल स्तर की ऊंचाई कम होते जाती है, जल स्तर की ऊंचाई कम होते जाती है, वैसे वैसे जल स्तर की ऊंचाई कम होते जाती है, है ना, कम होते जाती है और स्थितिज ऊर्जा घटती है, और स्थितिज ऊर्जा घटती है, है ना, और स्थितिज ऊर्जा घटती है। देखिए ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से, है ना, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से या, है ना, ऊर्जा में या स्थितिज ऊर्जा में कमी, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से स्थितिज ऊर्जा में, स्थितिज ऊर्जा में आई कमी, है ना, स्थितिज ऊर्जा में आई कमी जल को, जल को गतिज ऊर्जा प्रदान करता है, है ना, गतिज, जल को गतिज ऊर्जा प्रदान करता है, गतिज ऊर्जा प्रदान करता है, है ना, जल को गतिज ऊर्जा प्रदान करता है। अब देखिए जल स्तर का, जल स्तर का प्रति एकांक, है ना, जल स्तर का प्रति एकांक द्रव्यमान, है ना, जल स्तर का प्रति एकांक द्रव्यमान का गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी, प्रति एकांक द्रव्यमान का गतिज ऊर्जा। तो यहाँ पर हो जाएगा one by two V square, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि गतिज ऊर्जा कितना होता है, one by two M V square होता है। तो प्रति एकांक द्रव्यमान से हम लोग एम से भाग देंगे बच्चों, तो एम एम कैंसिल हो जाएगा, हाफ we square होगा। तो ये ऊर्जा जो है गतिज ऊर्जा, उसको कौन प्राप्त प्रदान करता है बच्चों, इसको स्थितिज ऊर्जा जी एच प्रदान करता है। तो यहाँ पे लिख देते हैं कि देखिए जल स्तर की गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा होगा। जल स्तर की गतिज ऊर्जा, है ना, जल स्तर की गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा, है ना, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से, क्योंकि स्थितिज ऊर्जा ही उसको गतिज ऊर्जा प्रदान करती है। तो यहाँ पर क्या होगा, one by two V square is equal to यहाँ पर होगा जी एच। तो इसको हम लोगों को सिर्फ सॉल्व करना है, तो टू को इधर ले जाएंगे बच्चों, तो भी स्क्वायर बराबर कितना हो गया टू जी एच। तो that implies V is equal to root under two G H होगा। ये समीकरण हमको प्राप्त होता है जल का वेग। इसी को हम लोग इसे क्या कहते हैं, बहिस्राव वेग कहा जाता है, है ना, इसे जल का बहिस्राव वेग कहा जाता है, है ना, इसे जल का बहिस्राव वेग कहा जाता है, बहिस्राव वेग कहा जाता है। तो आप थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिए बच्चों और थोड़ा सा देखने का प्रयास करिए कि यह वेग जो है ना, हम मुझे पता चल रहा है कि इस प्रकार है कि लग रहा है कि कोई वस्तु जो होती है एच ऊंचाई से गिरती हुई, है ना, वस्तु जो वेग प्राप्त करता है वो ठीक उसी प्रकार के समीकरण का यहाँ है ना जैसा लग रहा है। देखिए यह समीकरण, देखिए यह समीकरण ठीक उसी प्रकार का समीकरण है, यह समीकरण ठीक उसी प्रकार का, ठीक उसी प्रकार का समीकरण है, उसी प्रकार का समीकरण है, है ना, जो, जो एच ऊंचाई से, जो एच ऊंचाई से गिरती, एच ऊंचाई से गिरती वस्तु, है ना, वस्तु, है ना, वस्तु अपना वेग प्राप्त करता है, है ना। यह समीकरण ठीक उसी प्रकार का समीकरण है जो एच ऊंचाई से गिरती वस्तु अपना वेग प्राप्त करता है, वेग प्राप्त करता है। बात समझें, जब वस्तु को हम लोग, किसी वस्तु को जब हम लोग एच ऊंचाई से जब हम लोग गिराते हैं, है ना, एच ऊंचाई से, मान लेते हैं कि ये एक वस्तु है, है ना, इसका द्रव्यमान एम है, और जब इसको हम लोग एच ऊंचाई से गिराते हैं बच्चों, तो ये यह जो वेग प्राप्त करेगा नीचे की ओर गिरते समय जब ये अपना वेग प्राप्त करता है, है ना, तो जो उसका वेग का समीकरण होता है वही समीकरण जो होती है एच ऊंचाई से गिरती जल का होता है, बहिस्राव वेग का होता है। तो दोनों ही जो है हमको लग रहा है कि दोनों समीकरण एक जैसा होता है। तो इस समीकरण का निर्धारण जो होता है सबसे पहले टॉरिसेली ने किया था, इसीलिए इसको हम लोग टॉरिसेली का प्रमेय भी हम लोग कहते हैं बच्चों। तो इसको क्या कहा जाता है, जल, है ना, बहिस्राव वेग का समीकरण, जिसको सबसे पहले टॉरिसेली ने निर्धारित किया था। तो यहाँ पर एक बात हम लोग को यहाँ पर देखना है बच्चों, आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, है ना, कि ये जो पात्र है जिसमें हम लोगों ने जल भरा है, यहाँ पर जो ये एक पात्र हम लोगों ने बनाया है जिसमें हम लोगों ने जल भरा है, एच ऊंचाई तक इसमें जल भरा हुआ है, है ना, इसमें एच ऊंचाई तक इसमें जल भरा हुआ है और तीन छिद्र पर हम लोगों ने विचार किया था, है ना, इसमें एच ऊंचाई तक जल भरा हुआ है, है ना, इसमें तीन छिद्र पर विचार किए हैं, ए, बी और यहाँ सी, है ना। इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं बच्चों, इससे देखिए जल जो है बाहर निकल रहा है, इस प्रकार गिर रही है, इससे भी जल जो होती है बच्चों बाहर निकल करके यहाँ तक ही गिरेगी, और इससे जल जो होती है सबसे अधिक दूरी पर जा करके गिरती है इस प्रकार, है ना। तो ये दूरी जो है बच्चों हम लोग इसको मान लेते हैं कि x, जो ए छिद्र से जल जो गिर रही है वो कितनी दूरी पर, है ना, इस बर्तन से x दूरी पर, इस पात्र से x दूरी पर गिरती है। बात समझ पा रहे हैं। और ये जो इस छिद्र से जो वेग, जिस वेग से जल निकल रहा था उसको हम लोग भी मान लेते हैं, है ना, और इसका समीकरण भी हम लोगों ने प्राप्त किया। तो यहाँ पर बात समझिए कि देखिए माना कि देखिए माना छिद्र ए, देखिए थोड़ा ध्यान दीजिए कि छिद्र ए से, है ना, निकलते, छिद्र ए से निकलते जल, है ना, जल पात्र से, है ना, पात्र के आधार से, पात्र के आधार से x दूरी पर, x दूरी पर गिरती है। पात्र के आधार से x दूरी पर गिरती है। माना छिद्र ए से निकलते जल पात्र के आधार से x दूरी पर गिरती है, वो x दूरी पर गिर रही है। ठीक, समझ में आ गया बात। तो अब यहाँ पर देखिए कि इसको गिरने में, छिद्र ए से उसको सतह तक आने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पे लिखिए छिद्र ए से, छिद्र ए से है ना, देखिए सतह तक आने में, छिद्र ए से सतह तक आने में लगा समय कितना होगा, आने तक या आने में, आने में लगा समय, आने में लगा समय कितना होगा, छिद्र ए से सतह तक आने में लगा समय, हम यहाँ लिख देते हैं टी इज इक्वल टू हो जाएगा एक्स बाई we. ये आप तो समझ पा रहे होंगे कैसे हमें लाया। तो वेग का समीकरण आप लोग जानते हैं बच्चों कि एक्स भी बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय होता है, है ना। एक्स बराबर या v is equal to वेग बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी कितना है x, समय है यहाँ पर t, तो t को यहाँ पर कर दिया और v को यहाँ पर शिफ्ट करके वो समीकरण मैंने प्राप्त कर दिया, t is equal to x by v। अब यहाँ पर चूंकि वेग का प्रारंभिक वेग u is equal to zero है, है ना, चूंकि यहाँ पर जो वेग का प्रारंभिक वेग जो है बच्चों वो कितना है zero, u is equal to zero है। और ये जो है, है ना, छिद्र को हम लोग कहाँ माने थे कि पात्र की सतह से h गहराई पर स्थित है। हम लोग ऊपर वाले फिगर को बनाए थे बच्चों, h गहराई पर स्थित है, इस प्रकार हम लोग फिगर को बनाए थे। तो अब यहाँ पे देखिए कि अब देखिए कि इस ए छिद्र का, देखिए छिद्र ए का, थोड़ा ध्यान दीजिए कि छिद्र ए का देखिए पात्र के सतह से, पात्र के सतह से ऊंचाई कितनी हो जाएगी, पात्र के सतह से मतलब आधार से भी कह सकते हैं, सतह मतलब आधार, पात्र के आधार से ऊंचाई कितनी हो जाएगी। तो यहाँ पर हम लोगों ने कहा क्या, यहाँ से देखिए यहाँ तक की ऊंचाई कितनी है h, और ये ऊंचाई है छोटी h, है ना, तो ये ऊंचाई कितनी होगी, मतलब पूरे बड़े वाले h में यदि छोटे वाले h को घटा दिया जाए तो ये ऊंचाई हमको प्राप्त हो जाएगा। ये ऊंचाई कितनी हो जाएगी, h माइनस एच, ये ऊंचाई हमको मिलेगा। ऊंचाई कितना हो जाएगा, h माइनस एच। अब देखिए गति का समीकरण का प्रयोग करेंगे, देखिए गति के समीकरण से, है ना, तो गति का समीकरण क्या कहता है, s बराबर U T plus half A T square होता है। तो हम लोग जानते हैं देखिए s बराबर U T plus half A T square होता है। तो s का जगह में हम लोग तो ये ऊंचाई लिखेंगे क्योंकि ये ऊंचाई है, विस्थापन है उसका, कितना हो गया देखिए h माइनस एच, यू तो जल का प्रारंभिक वेग u is equal to zero होगा तो ये टर्म जीरो हो गया। वन बाई टू त्वरण जो है बच्चों, यहाँ पे जो जल नीचे की ओर गिर रही है तो जिसके वजह से इसमें त्वरण गुरुत्व त्वरण उत्पन्न करेगा, तो हाफ यहाँ पर जी टी स्क्वायर हो गया।
अब इसको ही सॉल्व करना है, हाफ जी, और देखिए टी का वैल्यू तो हम लोग ऊपर से ज्ञात कर लिए हैं, एक्स बाई भी होता है, तो यहाँ पर जी और इसके जगह में टी के जगह में क्या रख देंगे, एक्स बाई भी का स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो गया, वन बाई टू जी, ये हो गया एक्स स्क्वायर और नीचे में हो गया भी स्क्वायर। और भी स्क्वायर जो है यहाँ पर भी बहिस्राव वेग है, जिसका वेग, जिसका वैल्यू हम लोगों ने ज्ञात किया है कितना है ना, रूट अंडर भी का वैल्यू हम लोग कितना ज्ञात किए हैं, v is equal to root under two G H, हम लोग ये चीज़ प्राप्त किए। तो वो बात यहाँ पर रख देना है। तो यदि हम लोग भी स्क्वायर करेंगे तो इसका रूट हट जाएगा बच्चों, इसका रूट हट जाएगा, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए टू जी एच, तो जी और यहाँ से जी कैंसिल हो गया। तो फिर जो इक्वेशन हमको आगे जो रिड्यूस होकर के मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, देखिए एक्स स्क्वायर दो दूनी चार और यहाँ से मिला हमको जी, और इधर से मेरा कितना है एच माइनस एच। अब इसी को हम लोगों को सॉल्व कर देना है। तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, तो x square is equal to two H, जो एच है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फोर एच इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, देखिए फोर एच और यहाँ से कितना हो गया एच माइनस एच। तो x is equal to root under है ना, देखिए फोर एच और ये हो जाएगा एच माइनस एच। तो एक्स ये जो टू है ये फोर जो है इसका वर्गमूल दो होता है, तो इसलिए ये बाहर आ गया। यहाँ से क्या मिलेगा एच और ये मिल गया हमको एच माइनस एच। तो ये इक्वेशन मिला हमको जल का दूरी। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये जो x दूरी जो गिर है, कितनी दूरी पर ये गिरेगा उसका मान जो है इस समीकरण से आप निकाल सकते हैं। तो ये जो आप देखिए कि अब हम लोग ये, ये जो हो गया कौन समीकरण हो गया, ये जनरल समीकरण हो गया है ना। ये जनरल समीकरण हो गया कि किसी भी ऊंचाई पर यदि छिद्र मौजूद है, है ना, और उस छिद्र से जल कितनी दूरी पर जाकर के गिरेगा, इस समीकरण का प्रयोग करके आप निकाल सकते हैं। बात समझ में आ गया कि ये एक साधारण समीकरण है, सामान्य समीकरण है, जो कि हमें क्या बतलाता है कि इस पात्र में किस ऊंचाई पर छिद्र मौजूद है और उस ऊंचाई से जल कितनी दूरी पर गिरेगा, इस समीकरण से हमको ज्ञात हो जाएगा। तो आप लोग एक बात बता सकते हैं कि किस ऊंचाई पर यह छिद्र लिया जाए, किस ऊंचाई पर यह छिद्र लिया जाए जिससे जल जो होती है अधिकतम दूरी पर आकर के गिरेगी, है ना। तो हम लोग यहाँ पर एक बात देखेंगे, देखिए जल का है ना, यदि x का मान h बाई टू हो जाए, बात समझिए कि x का मान h बाई टू हो जाए, है ना, कैपिटल H बाई टू हो जाए, मतलब पात्र में जितना जल भरा हुआ है इसके बराबर या इसकी आधा, मतलब बीचों बीच यदि एक छिद्र लिया जाए, है ना, इस पात्र में जितना जल भरा हुआ है ठीक इसके बीचों बीच एक छिद्र लिया जाए, है ना, तो यहाँ पर जो होता है इस छिद्र से जल जो है सबसे अधिक दूरी पर जाकर के गिरता है। तो हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कैलकुलेशन करके। अब यहाँ पर क्या करेंगे कि <clears throat> है ना, एक्स, सॉरी हम यहाँ पर एच का मान हम लोग को रखना चाहिए, एक्स का मान नहीं एच, है ना, क्योंकि ये देखिए एच जो है ना यही वेरी कर रहा है ना, ये एच जो होती है जैसे जैसे नीचे की ओर जाएगी, है ना, इसका वैल्यू बढ़ता है, तो यही एच का मान जो है बच्चों हम लोग क्या लिए, आधा ले लेंगे, यहाँ पर ले लेंगे, ये जो एच देख रहे हैं ना ठीक इसके बीचों बीच ले लेंगे तो ये इसका आधा हो जाएगा, है ना, इसीलिए हम लोग h is equal to h by two ले लेंगे। अब जहाँ जहाँ एच है यहाँ पर हम लोग एच बाई टू का वैल्यू को पुट कर देंगे। अब यहाँ x is equal to देखिए टू है, अब रूट अंडर इसका वैल्यू हम लोग क्या बैठा देंगे बच्चों, यहाँ एच बाई टू बैठा देंगे, यहाँ पर एच है और यहाँ पर भी हम लोग एच बाई टू बैठा देंगे। अब देखिए x is equal to two हो गया, रूट अंडर यहाँ पर भी हो गया देखिए एच बाई टू। अब देखिए एच में एच बाई टू घट जाएगा तो एच बाई टू ही बचेगा, है ना। अब ये क्या हो गया एच बाई टू, देखिए दो टो एच हो गया तो एक एच यहाँ पर बाहर आ जाएगा और दो टू है तो एक टू बाहर आ जाएगा, तो एक टू एक टू कल कैंसिल हो गया, सिर्फ मेरा एच बच गया। तो ये बतला रहा है कि यदि छिद्र, है ना, यदि छिद्र इस पात्र में, है ना, पात्र की ऊंचाई का आधा ले लिया जाए तो जल जो होती है वो कितनी ऊंचाई तक, कितनी दूरी पर गिरेगी, जितनी ऊंचाई तक आपका क्या भरा हुआ है, जल भरा हुआ है। जितनी ऊंचाई पात्र की होगी या जितनी ऊंचाई तक जल भरा रहेगा, है ना, बीचों बीच छिद्र से जल उतनी ही दूरी पर जाकर के गिरेगी। ये समीकरण हमको बतलाता है। बात समझ में आ गया। यदि आप इस पात्र में एच ऊंचाई तक जल भर देते हैं और इस पात्र में ठीक बीचों बीच एक छिद्र लेंगे तो इस छिद्र से जल कितनी दूरी पर गिरेगा, पात्र के ऊंचाई के बराबर। आप देख पा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए समीकरण से तो x का मान हम लोग h प्राप्त कर लिए, जो कि x क्या था, ये x यहाँ पर दूरी था, ये जितनी दूरी पर जल गिर रही है। तो ये देखिए आपका टॉरिसेली का कितना इंपॉर्टेंट नियम है बच्चों, ये चीज़ हमको कितना, है ना, महत्वपूर्ण बात टॉरिसेली ने हमको बताता है, है ना। तो चलिए हम लोग आज class को फिर से आगे बढ़ाएंगे बच्चों और कुछ हम लोग नए चीज़ को जानने का प्रयास करते हैं। जैसे कि अभी यही टॉरिसेली का प्रमेय जो हम लोग अभी आप लोगों को निकालें बच्चों, इस टॉरिसेली का प्रमेय को हम लोग बर्नौली के प्रमेय से कैसे ज्ञात करते हैं इसके बारे में हम लोग समझने का प्रयास करते हैं नेक्स्ट पेज में। देखिए बच्चों टॉरिसेली प्रमेय का निर्धारण करेंगे, है ना। देखिए टॉरिसेली, टॉरिसेली प्रमेय का, है ना, टॉरिसेली प्रमेय का निर्धारण, निर्धारण बर्नौली के प्रमेय से करते हैं, है ना, बर्नौली के प्रमेय से करेंगे, बर्नौली के प्रमेय से करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। तो यहाँ पर एक बात यहाँ समझिए, देखिए एक हम लोग यहाँ पर क्या ले लेंगे बच्चों, एक पात्र लेंगे इस प्रकार, है ना, एक पात्र यहाँ पर हम लोग लेते हैं, देखिए जिसमें जल जो होती है बच्चों इसमें पूरा भरी हुई है, इस प्रकार जो है इसमें जल जो है बच्चों पूरा भरा हुआ है, है ना। और इसमें एक छिद्र हम लोग यहाँ पर लेते हैं, यहाँ पर एक छिद्र हम लोग लेते हैं जिससे जल जो है बच्चों बाहर निकल रहा है इस प्रकार, है ना। कितने वेग से बाहर निकल रहा है, तो भी वेग से जो होती है इससे जल बाहर निकल रही है। अब ये देखिए छिद्र जो है, है ना, देखिए यहाँ से मतलब जहाँ तक जल भरा हुआ है वहाँ से एच गहराई पर मौजूद है। मतलब आप कह सकते हैं कि यह छिद्र है ना, देखिए पात्र के ऊपरी सतह से एच गहराई पर मौजूद है। तो आप इस पूरे सिस्टम को जो है बच्चों क्या कर सकते हैं, एक पाइप के रूप में, एक नली के रूप में विभाजित कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए माना, देखिए माना किसी, है ना, किसी पात्र में, किसी पात्र, किसी पात्र में जल भरा गया है या भरा हुआ है, किसी पात्र में जल भरा हुआ है, है ना, और, और इसमें, है ना, इसमें देखिए पात्र के, और इसमें पात्र के ऊपरी सतह से, है ना, पात्र के ऊपरी सतह से एच गहराई पर, पात्र के ऊपरी सतह से एच गहराई पर एक छिद्र लेते हैं। क्या लेते हैं, एक छिद्र लेते हैं, एक छिद्र लेते हैं, एक छिद्र लेते हैं, जिससे जल, है ना, जिससे जल भी वेग से, जिससे जल भी वेग से बाहर निकल रहा है, जिससे जल भी वेग से बाहर निकल रहा है, है ना, जिससे जल भी वेग से बाहर निकल रहा है बच्चों। तो अब इस पूरे जो सिस्टम है उसको एक पाइप के रूप में आप, है ना, देख, देखिए, क्योंकि बर्नौली का प्रमेय जो था बच्चों एक नली पर के सिद्धांत पर लागू होता है, है ना, जिसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल अलग-अलग होता है, आप लोग जानते हैं। तो इस पूरे नली पर जिस प्रकार इस पाइप में दो गो छिद्र है, एक छिद्र इधर है, एक छिद्र इधर है, तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे कि एक छिद्र यहाँ पर है और एक छिद्र यहाँ पर है, तो इसको एक नली के रूप में भी हम लोग विचार कर सकते हैं। अब देखिए कि इस पात्र को, है ना, इस पात्र को एक नली के रूप में विचार किया जा रहा है, नली के रूप में, नली के रूप में विचार किया जा रहा है, नली के रूप में विचार किया जा रहा है, विचार किया जा रहा है, जिसमें दो छिद्र, जिसमें दो छिद्र, जिसमें दो छिद्र, इसका नाम दे देते हैं ए और यहाँ पर बी है, जिसमें दो छिद्र ए और बी है, ए और बी है। देखिए यहाँ पर ए, यहाँ पर जो है ए का दाब, एक जो आपका दाब जो होगा, है ना, वो दाब यहाँ पर मानते हैं पी वन है, और यहाँ पर जो दाब है यहाँ पर हम लोग पी टू मानते हैं। यदि आप इससे पहले बर्नौली का प्रमेय को नहीं देखें बच्चों तो ज़रूर देखें, यदि बर्नौली का प्रमेय नहीं देखें तो ये बात आपको समझ में नहीं आएगी, है ना, इसलिए देखने का प्रयास करिए, पहले उसको समझिए, उसके बाद यहाँ पर आना होगा।
देखिए यहाँ पर दाब P1 है, यहाँ पर दाब इसका P2 है। यहाँ पर द्रव्य का वेग जो होगा बच्चों, हम लोग V1 is equal to यहाँ पर V है जीरो, क्योंकि यहाँ पे द्रव्य कोई भी तरह का वेग उत्पन्न नहीं कर रहा है। लेकिन यहाँ पर जो द्रव्य का वेग है V2 is equal to हम लोग V मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे द्रव्य V वेग से बाहर निकल रहा है। अब ये बात समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पर ऊंचाई जो होगी H1, H1 is equal to कितना होगा, जीरो होगा, sorry H1 is equal to H होगा, क्योंकि यहाँ से इसकी ऊंचाई h है। लेकिन यहाँ पर h, H2 is equal to कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि ऊंचाई हम लोग यहाँ से ही मानना शुरू किए हैं। इस बात को आप लोग समझने का प्रयास करें, है ना। तो ऊंचाई इज इक्वल टू यहाँ पर जीरो हो जाएगा और यहाँ पर ऊंचाई इज इक्वल टू एच होगा। यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई एच है और यहाँ पर ऊंचाई इज इक्वल टू जीरो है। तो देखिए अब यहाँ पे लिख देता हूँ कि सिरा ए पर, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आप लोग समझ में सारी बातें आ जाएगी कि सिरा ए पर, है ना, सिरा ए पर, देखिए सिरा ए पर दाब, सिरा ए पर दाब P1 is equal to P, क्योंकि दोनों ही सिरा जो होती है बच्चों वो वायुमंडल के संपर्क में है, इसलिए दोनों ही सतह पर दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा, इसलिए मैंने इसको P माना है। P1 is equal to P, ये किसके बराबर होगा, वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा, वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए द्रव्य का वेग कितना होगा, सिरा ए पर द्रव्य का वेग V1 is equal to zero, क्योंकि सिरा ए पर किसी प्रकार का कोई द्रव्य का वेग नहीं है। और ऊंचाई जो है यहाँ पर, है ना, द्रव्य सतह की जो ऊंचाई है, ऊंचाई H1 is equal to कितना है, एच है, है ना। अब इसी प्रकार सिरा बी का हम लोग भी ले लेंगे। देखिए सिरा बी पर, देखिए सिरा है ना बी पर दाब, सिरा बी पर दाब P2 is equal to P, क्योंकि जो बिंदु जो है आपका जो, जो छिद्र है वो भी वायुमंडलीय दाब पर ही स्थित है, इसलिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये वायुमंडलीय दाब है ना, छिद्र बी पर जो दाब लग रहा है वो वायुमंडलीय दाब के बराबर है। यहाँ पर जो द्रव्य का वेग हम लोग V2 लिए हैं वो किस वेग से निकल रहा है, V वेग से बाहर निकल रहा है। और यहाँ पर ऊंचाई H2 is equal to zero, क्योंकि छिद्र से ही ऊपरी सतह की ऊंचाई हम लोग माने हैं। अब यहाँ पे देखिए बर्नौली के समीकरण से क्या हो जाएगा, थोड़ा ध्यान दीजिए कि बर्नौली के समीकरण से, है ना, बर्नौली के समीकरण से, तो पहले सतह ए के लिए हम लोग या छिद्र ए के लिए हम लोग बर्नौली का प्रमेय का प्रयोग करते हैं बच्चों। तो यहाँ पर क्या होगा, P one by rho plus हो जाएगा, देखिए वन बाई टू यहाँ पर होगा वी वन स्क्वायर और प्लस यहाँ पर होगा जी एच वन। तो आप लोग ये चीज़ समीकरण को जान पा रहे होंगे। यदि बर्नौली का प्रमेय को नहीं देखे हैं तो पहले बर्नौली का प्रमेय को देखें, उसके बाद यहाँ पर आए तब ज़्यादा समझ में आएगा। ये क्या हो गया, P two by rho plus हो जाएगा one by two V two square और प्लस यहाँ पर होगा जी एच टू हो जाएगा। ये समीकरण ये छिद्र ए के लिए था, समीकरण, और यह छिद्र बी के लिए है। दोनों ही ऊर्जा बराबर होती है। बर्नौली के प्रमेय से हम लोग जानते हैं कि, कि किसी भी नली में प्रवाहित द्रव्य की कुल ऊर्जा, चाहे दाब ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, क्या होता है, का योग नियतांक होता है। तो इसीलिए समीकरण से मैंने ये बातें लिखी है। देखिए P1 का मान कितना है, P के बराबर है, है ना, और यहाँ रो हो गया plus one by two, V one is equal to zero है बच्चों, है ना, और प्लस यहाँ पर G H one is equal to हम लोग कितना माने हैं, एच माने हैं, तो एच लिख दिया। और देखिए P2 को भी हम लोग P माने हैं, है ना, रो हो गया। और देखिए V two is equal to कितना है, V, क्योंकि छिद्र B से V वेग से जल बाहर निकल रहा है, और यहाँ पर G is equal H two is equal to zero है। आप लोग जो कॉपी में अपनी सारी बातें लिखे हैं उससे आप लोग यहाँ इसको मिलान करने का प्रयास करें। तो देखिए ये टर्म और ये टर्म कैंसिल हो गया, यहाँ पर क्या बच गया, देखिए ये टर्म वैनिश हो गया, है ना, ये हो गया जी एच मिल गया। यहाँ पर हमको क्या बचता है, वन बाई टू भी। अब देखिए भी को हम लोग उधर कर देंगे, सॉरी यहाँ पर स्क्वायर टर्म होगा, यहाँ पर हो गया भी स्क्वायर, तो डेट सिंप्लाइज टू को इधर कर दीजिए, तो V square is equal to two और ये हो गया जी एच। तो अब यहाँ से स्क्वायर को फ्री करेंगे तो इधर रूट आ जाएगा टू जी एच। अभी तुरंत हम लोग टॉरिसेली का प्रमेय यही निकाले थे, तो बर्नौली के प्रिंसिपल का भी प्रयोग करके हम लोग टॉरिसेली का प्रमेय का निर्धारण कर सकते हैं। तो ये किस प्रकार हुआ बच्चों, इसे आप लोग अच्छी तरह से समझ पाए होंगे, है ना। इसी को हम लोग बहिस्राव वेग भी हम लोग कहते हैं। तो यहाँ पर एक बात आप लोगों को समझने का प्रयास करें बच्चों, इसी का, है ना, किसका, देखिए बर्नौली के प्रमेय का प्रयोग हम लोग किसके रूप में करते हैं, venturimeter के रूप में हम लोग करते हैं। venturimeter क्या होता है हम लोग इसके बारे में अभी जानने का प्रयास करेंगे। देखिए बच्चों venturimeter क्या होता है, venturimeter ये एक प्रकार का यंत्र है ना, जो क्या करता है बच्चों कि किसी नली में प्रवाहित द्रव्य का प्रवाह का वेग का निर्धारण करता है। या क्या करता है, किसी भी नली में प्रवाहित द्रव्य के प्रवाह का वेग का निर्धारण करता है कि उस नली में द्रव्य जो होती है कितनी तीव्र गति से प्रवाहित हो रही है, उसका ये निर्धारण करता है। तो यहाँ पे मैं लिख देना चाहता हूँ पहले कि देखिए venturimeter है ना, venturimeter एक ऐसा यंत्र है, है ना, venturimeter एक ऐसा यंत्र है, है ना, यंत्र है जिसके द्वारा, देखिए जिसके द्वारा, है ना, जिसके द्वारा नली में प्रवाहित, नली में प्रवाहित, जिसके द्वारा नली में प्रवाहित, है ना, जिसके द्वारा नली में प्रवाहित द्रव्य का वेग, द्रव्य का वेग निर्धारित किया जाता है, है ना, द्रव्य का वेग निर्धारित किया जाता है, नली में प्रवाहित द्रव्य का वेग निर्धारित किया जाता है बच्चों। तो हम लोग इससे बहुत बातें देखेंगे, बहुत कुछ देखने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं फिगर बना देना चाहता हूँ venturimeter का। देखिए आप लोग, देखिए बच्चों, सबसे पहले मैं इसका आपका फिगर बना देना चाहता हूँ कि देखिए इसका फिगर कुछ इस प्रकार है, आप लोग देख पा रहे हैं। इसका फिगर देखिए मैं इस प्रकार बना रहा हूँ, यहाँ पर देखिए इसका फिगर है, ये इसका फिगर है बच्चों, है ना। देखते हैं विभिन्न अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाले जो हैं नली है, इसमें द्रव्य जो होती है प्रवाहित हो रही है। इसमें इस प्रकार जो होती है बच्चों द्रव्य जो होती है प्रवाह प्रवाहित हो रही है। ये एक venturimeter है ये, है ना। इसमें द्रव्य जो होती है बच्चों इस प्रकार इसमें प्रवाहित हो रही है। तो इसमें आप यहाँ पर देखिए कि दो इसमें जो मोनोमीटर लगा हुआ है, ये एक यहाँ पर एक मोनोमीटर है, है ना। इसमें एक मोनोमीटर मतलब इस प्रकार है, आप इसको इस प्रकार भी बना सकते हैं, इस प्रकार इसको यहाँ पर ला करके जोड़ दें। ये एक मोनोमीटर है। मोनोमीटर क्या करता है, दाब मापता है कि यहाँ का दाब कितना है और यहाँ का दाब कितना है, वो इस मोनोमीटर जो है इसका दाब मेजर करता है मोनोमीटर के द्वारा, है ना। इसमें जो होती है द्रव्य या का चढ़ाव होता है, है ना। इसमें द्रव्य कितनी ऊंचाई तक चढ़ती है उसी के द्वारा जो होती है इसमें जो होती है दाब को मापा जाता है, दाब को इसमें मापा जाता है। तो अब हम लोग यहाँ पर देखिए तुलना करते हैं कि मान लेता हूँ कि यहाँ पर जो है द्रव्य जो होती है इतनी ऊंचाई तक चढ़ी हुई है, इसमें द्रव्य जो होती है बच्चों एच वन ऊंचाई तक चढ़ा हुआ है, है ना, और यहाँ पर द्रव्य जो होती है एच टू ऊंचाई तक चढ़ा हुआ है। अब देखिए बात को समझिए, मैं सारी बातों को समझा दूंगा। यहाँ का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम लोग ए वन मानते हैं, यहाँ पर दाब कितना है पी वन है, और द्रव्य जो प्रवाहित हो रहा है वो we one है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि ये सकरी जो नली है, है ना, ये जो सकरी नली है, चौड़ी नली है इस प्रकार, और ये सकरी नली है। तो सकरी नली के पास जो होता है दाब जो है बच्चों वो कितना है पी टू है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए टू है, और द्रव्य का जो होता है प्रवाह हो रहा है वो we to वेग से इसमें प्रवाहित हो रहा है। द्रव्य कितना वेग से, तो we to वेग से इसमें द्रव्य प्रवाहित हो रहा है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि अब देखिए हम मैंने आप लोगों को कल बताया था बच्चों, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को चर्चा किया था कि देखिए कि ये जो जहाँ का क्षेत्रफल ज़्यादा होता है ना बच्चों, वहाँ का वेग कम होता है और दाब जो होता है वहाँ पर ज़्यादा होता है। यहाँ का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम है तो द्रव्य का वेग ज़्यादा होगा, दाब कम होगा। तो यहाँ पर दाब ज़्यादा है और यहाँ पर दाब कम है, तो दाब ज़्यादा होने के वजह से ये क्या है बच्चों, मेरा मोनोमीटर है, है ना, इसको कहते हैं मोनोमीटर। मोनोमीटर क्या करता है, मोनोमीटर का काम होता है दाब मापना। इसमें दोनों जगह कनेक्ट कर दिए तो ये दाब मापता है। अब देखिए दाब यहाँ पर ज़्यादा है, इसके वजह से द्रव देखिए ऊपर तक चढ़ गया है, यहाँ पर दाब कम है इसलिए द्रव जो होती है देखिए कम चढ़ा। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं कि इसका ऊंचाई को मान मान लेते हैं कि इसमें द्रव्य जो होती है एच वन ऊंचाई तक चढ़ी हुई है और इसमें द्रव्य एच टू ऊंचाई तक चढ़ा हुआ है, तो दोनों की ऊंचाई का अंतर जो होता है वो दाब के बराबर होता है, है ना। वो एक समीकरण है, आपको बताऊँगा मैं कैलकुलेशन करने तक समय समय कि किस प्रकार का समीकरण का प्रयोग करते हैं मोनोमीटर में।
तो ये जो ऊंचाई का अंतर है, यहाँ पर ऊंचाई का अंतर कितना है, H one minus H two is equal to H. हम लोग इस ऊंचाई का जो अंतर है उसको हम लोग एच मान लेते हैं। अब देखिए दोनों सिरा के लिए हम लोग क्या करते हैं, बर्नौली के प्रमेय का प्रयोग करते हैं दोनों सिरा के लिए। अब देखिए यहाँ पर इस, इसको सिरा ए मान लेते हैं, इसको सिरा बी मान लेते हैं। देखिए सिरा ए तथा बी के लिए बर्नौली का प्रमेय का प्रयोग करते हैं। देखिए सिरा ए तथा बी के लिए, सिरा ए तथा बी के लिए बर्नौली के प्रमेय का प्रयोग करते हैं, बर्नौली के प्रमेय का, है ना, सिरा ए तथा बी के लिए बर्नौली के प्रमेय का या सिद्धांत का या समीकरण का उपयोग करते हैं, जो भी आप लिख सकते हैं का उपयोग करते हैं, है ना। तो हम लोग जो समीकरण निकाले हैं बच्चों वही समीकरण यहाँ पर हम लोग उपयोग करेंगे, है ना। तो कैसा समीकरण है, आप चूंकि यहाँ पर देख पा रहे हैं बच्चों की नली कैसी है, क्षैतिज है, इसीलिए इसमें स्थितिज ऊर्जा का इसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने इस सब सब बातों का चर्चा किया है। यदि आप नहीं देखे हैं वीडियो तो पहले उस वीडियो को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखने का प्रयास करें। मैं लिंक दे दूंगा, है ना, इस वीडियो में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए पी वन बाई रो पहला सिरे के लिए और प्लस यहाँ पर हो जाएगा वन बाई टू, यहाँ पर होगा वी वन स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखूंगा कि पी टू बाई रो है ना दूसरा सिरा के लिए, और यहाँ पर हो जाएगा one by two V two square, इस प्रकार होगा। अब हम क्या करेंगे कि P, देखिए जो दाब वाला टर्म है उसको एक तरफ करेंगे, जो गतिज ऊर्जा वाला टर्म है उसको मैं एक तरफ कर दूंगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, देखिए पी वन बाई रो, इस पी टू को इधर करूंगा तो माइनस हो जाएगा P two by rho equal to one by two, ये हो गया we to square minus हो जाएगा वन बाई टू वी वन का स्क्वायर। तो ये समीकरण हमको प्राप्त हो गया। और यहाँ से आप लोग देखें कि रो को जो है हम कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ हो जाएगा P one minus P two by rho हो गया। यहाँ से वन बाई टू को कॉमन ले लेंगे तो ये समीकरण मिलेगा वी टू स्क्वायर माइनस हो जाएगा वी वन का स्क्वायर, रो को यहाँ पर कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा P one minus P two is equal to यहाँ पर हो जाएगा वन बाई टू रो, और ये इक्वेशन हमको मिलेगा वी टू स्क्वायर माइनस हो जाएगा वी वन का स्क्वायर। ये समीकरण हमको कुछ प्राप्त हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये पी वन और पी टू जो है ये क्या है कि ये सिरा और इस सिरा पर दाब का अंतर है जो किसके द्वारा मापा जा रहा है, है ना, मोनोमीटर के द्वारा मापा जा रहा है। यहाँ पर देखिए पी वन तथा P two, P one sorry P one minus P two इस सिरा ए तथा ए तथा बी, है ना, ए तथा बी में दाब का अंतर है, दाब का अंतर है। और आप लोग जो है बच्चों द्रव्य स्थैतिकी में किसी भी द्रव्य के अंदर, है ना, दाब का मान का एक समीकरण प्राप्त किया था, जो समीकरण क्या था, P is equal to rho G H होता है। ये समीकरण आप लोगों ने प्राप्त किया था। और यहाँ पर H क्या है, तो ये H जो है H two minus H one है, मतलब दोनों सिरों के, है ना, द्रव्य की ऊंचाई का समीकरण ये H है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं, देखिए P one minus P two समीकरण से, देखिए समीकरण से P1 one minus P two is equal to देखिए रो जी एच है। आप लोग यदि ये समीकरण नहीं जान रहे हैं बच्चों तो द्रव्य स्थैतिकी का मैं मैंने जो वीडियो बनाया है, जो दाब जहां पर आप लोगों को बताया गया है, है ना, वहां पर जाकर के इसको देखें तो ये समीकरण के बारे में आप लोग पता चल जाएगा। तो ये दोनों सिरा पर जो दाब का अंतर है उसका निर्धारण मोनोमीटर के द्वारा किया जाता है, है ना। ऊंचाई के पद पर देखिए यहाँ पर ऊंचाई आ गया, जहाँ एच, यहाँ पर एच इज इक्वल टू कितना है, H two minus H one है, है ना। तो आप लोग इसको ऐसे भी डिराइव कर सकते हैं। मैं थोड़ा बहुत आइडिया दे देता हूं कि यहाँ पर द्रव्य का दाब कितना हो जाएगा बच्चों, सिरा ए पर द्रव्य का दाब कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा रो जी एच वन। सिरा बी पर द्रव्य का दाब कितना हो जाएगा, रो जी एच टू। दाब का अंतर कितना होगा, ये दाब पी वन है और ये दाब पी टू है, तो P one minus P two यदि हम लोग करेंगे बच्चों तो रो जी कॉमन आ गया, ये हो जाएगा H one minus H two. H one minus H two को हम लोगों ने एच माना है, जो समीकरण हमको प्राप्त हो रहा है। अब ये मान को हम लोग ये समीकरण में रख देंगे। देखिए P one minus P two का मान को समीकरण एक में रखने पर देखिए P one minus P two का मान है ना, P one minus P two का मान ऊपर वाले यह समीकरण एक में रख देंगे, इसको समीकरण एक मान देते हैं, है ना। देखिए समीकरण एक में रखने पर P one minus P two का मान समीकरण एक में रखेंगे तो हमको क्या मिलेगा, rho G H is equal to one by two rho, और यहाँ से मिल गया देखिए V V two square minus यहाँ पर मिल रहा है हम लोगों को वी वन का स्क्वायर। रो दोनों साइड कैंसिल हो जाएगा बच्चों, तो यहाँ से हमको क्या मिल गया, देखिए G H is equal to one by two, यहाँ से मिल रहा है we to square, यहाँ से मिल रहा है वी वन का स्क्वायर। अब हम लोगों को यहाँ पर करना क्या है, देखिए अब हमको सातत्य समीकरण का यहाँ पर प्रयोग करना है, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी का यहाँ पर प्रयोग करना है सातत्य के समीकरण से, है ना। सातत्य का समीकरण बतलाता है कि पहले सिरा पर, है ना, पहले सिरा पर ए वन वी वन का, है ना, मान और दूसरे सिरा पर ए टू we to का मान दोनों आपस में बराबर होता है। इसको हम लोग को क्या क्या कहते हैं बच्चों, प्रति एकांक द्रव्य के आयतन, मतलब इकाई समय में प्रवाहित द्रव्य का आयतन, सॉरी द्रव्यमान है, प्रति एकांक समय में प्रवाहित द्रव्य का द्रव्यमान का ये समीकरण है। इसको सातत्य समीकरण से आप लोग देख सकते हैं, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में जाकर के वीडियो को देखें, मैंने ये समीकरण किस प्रकार निर्धारित किया है वो आप लोगों को पता चल जाएगा। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सातत्य समीकरण से we to का वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे बच्चों। यहाँ से we to बराबर हमको क्या मिल जाएगा, देखिए A one V one by यहाँ से मिलेगा हमको ए टू, तो इस वी वन का वी, वी टू का वैल्यू को हम लोग समीकरण दो में रख देंगे। देखिए वी टू का मान यहाँ देखिए वी टू का मान समीकरण दो में रखने पर, वी टू का मान समीकरण दो में रखने पर यहाँ पर हम लोग यदि रख देंगे बच्चों, इस टू को भी इधर ले जाएंगे तो यहाँ पर हो गया two G H is equal to one by two, है ना। और यहाँ पर देखिए we to का मान रखेंगे बच्चों तो क्या मिलेगा, A one V one by हो गया ए टू का होल स्क्वायर और माइनस यहाँ पर हो गया वी वन का स्क्वायर। इसको सिर्फ हम लोगों को क्या करना है बच्चों, सॉल्व कर देना है। तो यहाँ पर हम लोग सॉल्व करेंगे, देखिए two G H is equal to यहाँ पर भी, सॉरी यहाँ पर वन बाई टू नहीं होगा क्योंकि इस टू को तो हम लोग उधर ले ही गए थे बच्चों, है ना। यहाँ से देखिए वी वन स्क्वायर यहाँ पर भी है, वी वन स्क्वायर यहाँ पर भी है, तो वी वन स्क्वायर को हम लोग कॉमन कर लिए, बाहर कर लिए, है ना।
We one square को हम लोग बाहर करेंगे बच्चों तो यहाँ पर क्या बचेगा, ए वन बटा ए टू का स्क्वायर माइनस वन। इसको भी हम लोग सॉल्व ही कर लेंगे बच्चों। देखिए यहाँ पर टू जी एच है ना, तो यहाँ पर हो गया वी वन स्क्वायर, यहाँ पर आ जाएगा देखिए A one square minus A two square और नीचे में हो जाएगा बाय ए टू का स्क्वायर। इस प्रकार का समीकरण प्राप्त होता है, जहाँ से हम लोगों को we one निकालना है, निर्धारित करना है। We one का वैल्यू हम लोग यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे बच्चों। तो we one square बराबर कितना हो जाएगा, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि we one square बराबर हो जाएगा, देखिए ये टर्म यहाँ पर आ जाएगा, ये हो जाएगा टू जी एच और यहाँ पर हो गया ए टू का स्क्वायर और नीचे में आ जाएगा ये वाला टर्म, देखिए ए वन स्क्वायर माइनस हो जाएगा ए टू का स्क्वायर। तो V one is equal to आ गया अंडर रूट, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट का आ जाएगा वैल्यू, तो यहाँ पर कितना हो गया टू जी एच है ना, two G H A two square minus A बटा सॉरी बटा ए वन स्क्वायर माइनस हो जाएगा ए टू स्क्वायर। तो ये we one का वैल्यू हम लोग निर्धारित कर लिए, मतलब ए सिरा से द्रव्य कितनी प्रवाहित हो रही है, यहाँ पर इसका समीकरण हम लोगों ने यहाँ से ज्ञात कर लिया है ना, हम लोगों ने ज्ञात कर लिया बच्चों। थोड़ा सा यहाँ पर यहाँ देखने वाली बात है बच्चों, है ना, कि अब हम लोग क्या करेंगे, ऐसे ही आप लोग ऐसे ही वेग निर्धारित कर सकते हैं, we to भी आप लोग निर्धारित कर सकते हैं बच्चों की, है ना, कि we to क्या होगा, we one का मान यदि हम लोग सातत्य वाले समीकरण में रख देंगे, है ना, ये we one का वैल्यू यदि हम लोग यहाँ पर समीकरण को रख देंगे तो we to का वैल्यू भी निर्धारित हो जाएगा। हम लोग ये बात कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये समीकरण जनरली क्या किया जाता है बच्चों कि venturimeter इस समीकरण का प्रयोग करके हम लोग क्या क्या कर सकते हैं कि प्रवाहित द्रव्य का आयतन ज्ञात कर सकते हैं, है ना। टू मालूम है, जी एच मालूम है बच्चों, ए टू अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम लोगों का मालूम है, तो हम लोग वेग निर्धारित यहाँ पर हम लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात को समझने का आप लोग प्रयास करें, है ना, थोड़ा सा यहाँ पर सम-, समझने का प्रयास करेंगे कि नली से जो venturimeter मेरे पास है उस नली से प्रति एकांक समय में कितना द्रव्य का आयतन यहाँ पर प्रवाहित हो रहा है, हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेट करेंगे। यहीं पर मैं कैलकुलेट कर देता हूँ बच्चों, एक लाइन दे करके, है ना। देखिए नली, देखिए सिरा ए, थोड़ा यहाँ ध्यान दीजिएगा कि सिरा ए से प्रति, है ना, सिरा ए से प्रति एकांक समय में, प्रति एकांक समय में, सिरा ए से प्रति एकांक समय में प्रवाहित, प्रवाहित द्रव्य का आयतन ज्ञात करना है। प्रवाहित द्रव्य का आयतन कितना होगा वो चीज़ हम लोग ज्ञात करते हैं प्रति एकांक समय में। तो यदि आयतन को यदि हम लोग क्यू मान लेते हैं बच्चों, तो प्रति एकांक समय में प्रवाहित द्रव्य का आयतन भी ए वन we one होगा। अब आप ये बात कैसे होगा, ये बात आप समझने का प्रयास करें। देखिए आयतन बराबर क्या होता है, आयतन बराबर होता है क्षेत्रफल गुना लंबाई, क्षेत्रफल गुना लंबाई। ये बात आप लोगों को थोड़ा सा समझने में लेट लगेगा। अब यहाँ लंबाई के जगह में हम लोगों ने वेग रख दिया है, है ना, लंबाई के जगह पर हम लोगों ने क्या रख दिया बच्चों, वेग। तो वेग का समीकरण देखेंगे तो वेग बराबर कितना होता है, एक्स बाई टी होता है, v is equal to x by t होता है। यदि समय को हम लोग यदि वन रख दें, यदि समय को हम लोग कितना रखेंगे, एक रख दें, है ना, तो v is equal to कितना हो जाएगा, एक्स होगा। तो इसका मतलब है कि यही लंबाई है मेरा। तो कहने का मतलब है कि, कहने का मतलब यहाँ पर बात समझिए कि कोई द्रव्य खंड जब इस नली में प्रवेश करता है तो एकांक समय में वो कितना दूरी तय करता है, तो एकांक समय में तय की गई दूरी द्रव्य का वेग के बराबर होता है। द्रव्य खंड यहाँ से यहाँ तक जाता है, यदि सम, ये जाने का समय यदि एकांक हो तो ये तय की गई दूरी द्रव्य का वेग के बराबर होता है। तो इसी वेग को हम लोग एकांक समय में लंबाई लिए, एकांक समय का लंबाई है ये द्रव्य खंड का, इसीलिए हम लोग क्षेत्रफल गुना लंबाई द्रव्य का आयतन हो गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात दीजिए, Q बराबर we one का वैल्यू तो हम लोग ज्ञात कर लिए ही लिए हैं बच्चों यहाँ समीकरण से। अब ये खाली वैल्यू को यहाँ पे रख देना है, ए वन और v का वैल्यू यहाँ पर रख देंगे। देखिए two G H A two का स्क्वायर और नीचे में हो गया बटा ए वन स्क्वायर और माइनस ए टू का स्क्वायर। ये देखिए क्या हो गया कि नली के ए सिरा से प्रति एकांक समय में प्रवाहित द्रव्य का आयतन है। हमने क्या लिखा कि सिरा ए से एकांक समय में प्रवाहित द्रव्य का आयतन का समीकरण है। तो कितना प्रवाहित होता है आयतन, है ना, द्रव्य का सिरा ए से, वो आप लोग इस समीकरण का प्रयोग करके जान सकते हैं। इस समीकरण को यदि आप और ज़्यादा सॉल्व करेंगे तो यहाँ से ए ए टू का स्क्वायर है बच्चों, आप लोग इसको भी बाहर कर सकते हैं, है ना। तो वर्ग है, इससे रूट से बाहर हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा ए वन ए टू और यहाँ हो जाएगा root under two G H by और यहाँ पर हो जाएगा ए वन स्क्वायर माइनस हो जाएगा ए टू का स्क्वायर। ये भी समीकरण का प्रयोग किया जाता है, ये कम्प्लीटली सॉल्व्ड इक्वेशन है, है ना। तो आप लोग जो है बच्चों ये समीकरण का प्रयोग करके किसी भी सिरा से प्रवाहित, चूंकि ये समीकरण सिरा ए के लिए है, आप सिरा बी के लिए भी निर्धारित कर सकते हैं। तो venturimeter से हम लोग क्या-क्या निर्धारित कर सकते हैं, किसी भी नली से प्रवाहित द्रव्य का वेग निर्धारित कर सकते हैं या प्रति एकांक समय में प्रवाहित द्रव्य का आयतन का समीकरण भी हम लोग ज्ञात कर सकते हैं बच्चों, है ना। तो इसका प्रयोग जो है हम लोग बर्नौली के सिद्धांत का उपयोग करके हम लोग किया है बच्चों, इसी को venturimeter भी कहा जाता है, है ना। तो आज जो है बच्चों मैंने श्यानता का लेसन को यहाँ पर कंप्लीट कर दिया, है ना। लगभग श्यानता से संबंधित मैंने सात वीडियो यहाँ पर आप लोगों को बनाया है बच्चों शुरू से, जिसमें श्यानता का पूरा पूरा कॉन्सेप्ट जो है आप लोगों का कंप्लीट हो रहा है। यदि आप लोग उस पूरे वीडियो को, video number one, part one, part two, part third, part four, इस तरह इस तरह करके सात वीडियो मैंने बनाया है। यदि आप लोग सातों वीडियो को यदि आप लोग अच्छी तरह से देख पाते हैं तो आप लोग श्यानता से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी, ये इसका गारंटी मैं आप लोगों का लेता हूँ, है ना। तो आप लोग के साथ मैं नए वीडियो में मिलूंगा बच्चों, जिसको हम लोग गैस का गति सिद्धांत कहते हैं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस, मैं शुरू करने वाला हूं। इससे नेक्स्ट वाले वीडियो में वो वीडियो को आप लोग पूरी तरह से अच्छी तरह से देखने का प्रयास करेंगे। तो ठीक है बच्चों, आप लोगों के साथ मुलाकात होगी एक नई वीडियो में। आप लोग पूर्व दिनों के भांति हंस, हमेशा हंसते रहें, खेलते रहें, मुस्कुराते रहें और इसी प्रकार हमारे वीडियो को भी आप लोग देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, है ना। आज आप लोगों ने जो वीडियो को मेरा देखा बच्चों, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लॉट्स ऑफ थैंक्स। जय हिंद बच्चों।